हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Defence Affairs पर। दोस्तों, जब से इंडिया ने अपनी indigenously manufactured aircraft carrier INS Vikrant को इंडियन वाटर्स में कमीशन किया है, तब से इसके लिए कई सुटेबल एयरक्राफ्ट्स की खोज भी शुरू हो गई है, जिन्हें आईएनएस विक्रांत पर डिप्लॉय करके इसकी कॉम्बैट कैपेबिलिटीज को बढ़ाया जाएगा। इंडियन नेवी की सर्च टू डेडली एयरक्राफ्ट्स पर आकर रुक गई है, जो अपने आप में मेन कॉन्टेंडर्स की तरह उभर कर आए हैं। इसमें सबसे पहला है फ्रेंच फर्म डिसॉल्ट का राफेल फाइटर जेट और दूसरा है यूएस के बोइंग का F A eighteen super hornet. इन दोनों में से किसी एक को चुनना इंडियन नेवी के लिए काफी मुश्किल हो गया है, क्योंकि दोनों ही फाइटर एयरक्राफ्ट कई खूबियों से लेस हैं। अगर हम देखें तो मई 2019 में इंडियन नेवी ने फ्रांस के साथ एक्सरसाइज वरुणा को कंडक्ट किया था, जिसमें इंडियन नेवी के मिग 29 के और फ्रांस के राफेल ने पार्टिसिपेट किया था। इस एक्सरसाइज को कर्नाटका के कोस्ट पर कंडक्ट किया गया था और इस नेवल वॉर गेम में राफेल ने अपनी फ्लॉलेस मनूवरिंग से इंडियन नेवी को इम्प्रेस कर दिया था। उसी तरह 2020 में बोइंग ने अपने F A eighteen की कई खूबियों को डेमोन्स्ट्रेट किया था, जो इंडियन एयरक्राफ्ट कैरियर्स के लिए पूरी तरह से सुटेबल थी। इन दोनों एयरक्राफ्ट्स की कॉम्बैट कैपेबिलिटीज को देखते हुए 2022 में multi role carrier borne fighters को इंडियन नेवल स्टेशन हंसा, जो कि गोवा में है, वहां पर उसके ऑपरेशनल डेमोन्स्ट्रेशन टेस्ट के लिए बुलाया गया, जिसमें आईएनएस विक्रांत के फ्लाइट डेक को भी स्टिमुलेट किया गया था। इस डेमोन्स्ट्रेशन में फरवरी 2022 में सबसे पहले राफेल को बुलाया गया, वहीं जुलाई में सुपर हॉर्नेट के डेमोन्स्ट्रेशन टेस्ट को कंडक्ट किया गया। देखा जाए तो आईएनएस विक्रांत और आईएनएस विक्रम आदित्य ऐसे एयरक्राफ्ट कैरियर हैं जिनमें स्काई जंप या short take off but arrested recovery जैसी टेक्नोलॉजी को यूज किया जाता है, ताकि एयरक्राफ्ट को एक रैंप की तरह लॉन्च किया जा सके। और ये फ्रेंच और यूएस फाइटर जेट्स के लिए काफी टफ डेमोन्स्ट्रेशन हो गया था, क्योंकि आईएनएस विक्रांत और आईएनएस विक्रम आदित्य के फ्लाइट डेक पर टेक ऑफ और लैंडिंग उनके लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो गई थी। इसके अलावा इन फाइटर जेट्स को और कई तरह की कंपैटिबिलिटीज प्रूव करनी पड़ी थी और एंड में दोनों ही फाइटर जेट्स ने इंडियन नेवी को सेटिस्फाई करके परफॉर्म किया था। पर अब भी सवाल ये है कि किस फाइटर जेट को आईएनएस विक्रांत के लिए चूज किया जाएगा। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है इस बारे में, हमें कमेंट्स के जरिए जरूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।